कहें थो यहांप ंध का यह सब्सक्राइब तो हो यह बर गवाद कि अब सब्सक्राइब्स, कुरियं चाहना मिल रहा है यहां पर मालिक घार हैं प्रुपर उंके वरकर घा है यह बहुत जबक्षी बात हैं यह तुर्ष, यह सब्सक्राइबton मु और मोरुन व है पकुरियन से बात करेंगे ना लाइब ताकि आपको पता चल सके कि को रीन से बात करते हैं तो किस तरीक से करते हैं ओफ अब निकले को एंड पर आगे तो लाम की आवाज निकलता है मतलब कोई इस ख्लेस्टर्म नारी गर्द चीज निगा इसको मिस्करवे खाते हैं यह तो यह खाने जो इनके खाने एक तो बहुत ज्यादा होते हैं जो कोई खाना खाते हैं उनको समझ सकते हैं मियम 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 एस तांनी हूं हूं कि मतलब कि यह बिछी तो भी पड्रा जा सकता है number deux Give the a huun की चीज ने कारा था समझ लेए यह वाला यह की उवाज नीकार जा है तो वोविल में ये ज़लूदी है कोरियन आती है आहे हैं नहीं आती हैं कोरिया जाओ ना जाओ पास हो गड़िया हुँ अगड़ हुआ हैं यहां अगा करण मुष्छे चाहिए हैं अगा पॉज को घ्री कड़ अब चछाव को जाओ घ्री है एक अधर बैग होना जाहिए आपके पास को इस जिन्दगी की बूक है यह लेविल वन की यह यह लेविल वन की है मगा इसमें अलागे उसमें लागे लेविल टू की है को इन जबान का सबसे बड़ा कामयाब जारा है टॉपिक का जिसने जर्ड देना जो है 100 पर सणाएगा व पांच बुक्स का खुलासा बता दूँगा मैं कम्प्लीट समझ में आ जाईए उस सबसे बड़ी की बात कि आपको में मुबाइल से भी कुछ ना कुछ सिखाऊंगा मुबाइल से भी बहुत सी मालूमात बताऊंगा कि मुबाइल से हम किस तरह कॉरियन जबान सीख सकते हैं मुबाइल से भी मैं आपको बहुत से कोरियन से बात करेंगे ना लाइव ता कि आपको पता चल सके के कोरियन से बात करते हैं तो किस तरीक से करते हैं खैर स्टार लेते हैं कोरिया में जिन्दगी मैं आपको इसे खुलासा पहले बता रहता हैं कोरिया में जिन्दगी में मत सब्सक्राइब करने साथ उर्दुत तरजमा आपके मिलेगा और इसके इसे चैप्टर आगे जाते जाएंगे मतलब किसमें दो बंदे आप इसमें बात किस तरह किसे करते हैं विद्धियर्य आपको बहुत Guid gent center के से जाते भसा लिबर कोटट के इलाबा व सी मालुमात इस भूखसे में अब जो LEVEL 1 की उसमें मिलेगा। ये तमाम खाने पीने की चीजें। खाने पीने की चीजों के साथ आप महावदें महावदों के साथ जो है। इही तमाम बहुतuras adviser मौसमों के बारे में कितने तो यह भी लेविल वन नहीं किये वैसे मगर यह थोड़ी सी अच्छा मज़े की बात एक बता देता हूं मैं आपको कि एक्जैम किस तरीके गाता है अच्छा में आपको बता रहता हूं कि एक्जैम कि एक्जैम इस टैप का आता है जैसे कि यहां पर यह कैब बनी होती है मैं इन बुक्स के जरीए खुलासे के जरी इतनी तियारी करवा दूँगा कि आप असानी से टेस्ट पास कर सकते हैं मगर वीडियो बहुत जादा इंट्रस्टिंग होगी बहुत सी चीज़ें शुरू में आपको पता नहीं चलेंगी जैसे जैसे आस्ता आस्ता आगी जाएंगे मैं एक्जैम्बिल के साथ आपको बताता दूँगा जैसे कि एक्जैम में सवाल आएगा कैब बनी होगी उपर लिखाऊगा अंक्यों यांगमल मोजा उंदंगवा मतलब कि इन में से पूछ रहा है कि टोपी कौन सी जगा है तो मोजा कहते हैं न मोजा ही लिखाऊए इसमें चांस होते हैं तुक्के के भी मगर वह 10 परसन होते हैं 90 परसन आपको त्यारी करनी ही होगी तब ही आप मतलब कि इस टैप के सवाल आजेंगे यह इस टैप के आ सकते हैं एक उशे मोजा मिका ना इमीदा लिखावा है खाजुप संगो छेकसं साजिंगनी मतलब मतलब के यहां पर तस्वीर बनी होगी चेकसंग की टेबल कहते हैं ना चेकसंग को तो फिर हम बोलेंगे यह चेकसंग है तो इस तरीके से हमें questions answer आएंगे अब मैं बताता हूं आपको topic 2 जैसे हम जाएंगे तो थोड़ी सी यह बोलों यह सब books बता दूगा एक सब चोड़ो यह एक बुक की मैं आपको इस तरह गुमा कर दिखाऊंगा ना आपको लगेगा ओए होए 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 यह कौन याद करेगा कौन टेस्ट पास करेगा और फिर सबसे जाएदा जो मुश्किल इसमें आरे होगा topic में त और फिर इतनी किताबें याद करो फिर पता ने काल आएगी यह ने आएगी यह कैस को ऐसे पदसंख सेंगे अगर यह उग्यान पर प्हें राएंगे या कफ्या होए यो यह कोर्या ही ने प्रक्राइए होसकेंगेल अब जैसे कि मैं इसके पेस्ट कोड़ता हूं तो ज्यादा रख हो मैं मतलब कि ज्यादा इस्किमाल हूए में ज्यादा पुराणे पुरान है ना मगर जएसे जएसे आगे जा रहा हूं नियु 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 क्योंकर एंड में हम लोग कम पढ़ते हैं जितना पढ़ते हैं, मैं आपको इससे भी असान बताता हूँ, जैसे कि हम स्कूल में जाते हैं, स्कूल में जाने के बाद हम शुरू में क्या गाते हैं, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, अब ये गिनती जो है, शुरू में बाद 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 पढ़न साथ का, दो का पहाड़ा सब बच्छों को आद हो जाता है, तीन का भी झाद भी झाद जाता है, पांच भी जात जैसे जहसे छे, साथ, आठ, नो, दस, जारह, यहां तक के 15 और 16 पहाड़ा घुल जो होता है, तो हमें मुश्किल लगते हैं, उसकी ज़़ए है, क्युवके 12 से कमेरे सुपर्टर प्रेंगा, जिसको भी शुतना है नो मिखना that 2, 3 से बाद टीचर's कोरते हैं रबेंट करने हैं 2 दूर से 4 पांच का बाद 3 चौंच को nicाओकोर पंच को पहाड़ा हमारी रबेंट करने के स्टैमना गिरता है हमारी तवनाई जाया हो रही होती है पंदरा तक पहुंचते हैं हम लोग बहुत ही मतलब के ठक जाते हैं अब पंदरा का पहाड़ा हमें याद भी हो भी जाए तो हम बार बार रपीर्ट नहीं कर पाते हैं या बार बार तवनाई हमारी यहां तक पहुंच नहीं पाती है जिस याद तो हो जाएगा, रट्टा भी लग जाएगा, मगर यहां से आपको समझ नहीं आएगी, मैं आपको अलिभ पेसे समझाओंगा, तो आपको समझ नहीं भी आएगी, और मज़े की बात ये है, कि आप टेस्ट के लिए मैं बहुत ही, बहुत मुफीद बाते बताऊंगा, कि कि टेस्ट में हम लोग इस तरह जुगाड करके मतलब कुछ क्वेस्टन ऐसे होते हैं जो कि आंसर देने से पहले क्वेस्टन में आंसर होता है उसके लिए जो टेक्निक है वह भी मैं बता दूँगा जैसे आगे आएगी ना मैं आपको बताता दूँगा मुबाइल में मुबाइल में क्या है कि लाइब बात कर सकते हैं हम लोग कोरियन से फिर इसके लावा हम लोग और भी बहुत से और भी बहुत से चीज़े हैं मुबाइल में जो कि मैं आपको बताऊंगा मुबाइल से भी हम मुख्तलिफ तरीके से कोरियन से बात करके जितनी ब मैं उम्मीद करता हूं कि आप दोस्त जितने भी और बोर नहीं होंगे बिलकुल बोर नहीं होंगे अगर आप देहान से देखेंगे घोर करेंगे सबसे पहले आपको किन चीजों की जुरूत है आप लो पे लो पकड़ लो और एक रिजिस्टर लेव रफ रिजिस्टर लेव इन चीजों की जुरुत होगे भी आपको अगर आपने वाकई में कोरियन सीखनी है सिर्भ मेरी वीडियो देखेंगे और सुनेंगे तो फिर आप कोरियन नहीं सीख सकेंगे अभी तो याद होगी मगर कुछ देर के बाद भूल जाएगी सेमेसे ही जैसे के हम लोग को कोई मतलब फूरन याद हो जाएगा रटा लगा लेंगे मगर दूसरे तीसरे दिन हम लोग भूल जाएंगे हां अगर फून नंबर हम पैन कोपी के साथ 10 बार 15 लेंगे और हर 34 दिन लिखना पड़ेगा तो फून हमें पूरी जिन्दगी यार रहेगा सेमेसे यह आप पकड़े एक रिजिस्टर पकड़ें साथ वीडियो देखें साथ प्रैक्टिस करें फिर आपको समझ में आएगी कि यह तो कोडिन बहुत ज्यादा असान कोई मुश्किल नहीं है इंतहाई जबान असान है बहुत ज्यादा असान है बस यह कि जितनी आपकी प्रैक्टिस होगी उतना आप कामियाव होंगे जितना आप मतलब के बोलेंगे कि नहीं है यह मुश्किल है कोई भी काम है जब हम किसी काम को कहते हैं कि यह मुश्किल है तो हमेरे दिमाग में हजार रिजन आजाते हैं कि यह मुश्किल है यह मुश्किल है जब किसी काम को कहते हैं यह असान है तो हम अगर जैसे हम राइसल करते हैं उसके बाद चलता है कि नुकसान नजहीं को आते हैं जब तक हमें तक मुष्छी होती है , कि हमें इसमें दिलचस्प्रहाई ए मैं बरता है . पिर में स्टार्ट लेते हूं असलाम अलेकम दोस्तों मैंने साथ चीज़ें कंपलेड कर लिए हैं कोरियन लेंगविज का टेस्ट की तारीख अभी आई नहीं बहुत से दोस्त मुझे कॉमेंट्स करते हैं बहुत से दोस्त मेसेजिस कर रहे हैं कोरियन लेंगविज का टेस्ट आगया है आपने वीडियो अपलोड क्यों नहीं गई बहुत कोई भी पुरानी डेट या पुराना कोई भी अपडेट या पुरानी कोई भी पिक्चर अपलोड कर देगा तो उसका ये मतलब नहीं कि एक्जैम आगया है जैसे ही एक्जैम आएगा मैं लाजमी वीडियो में बता दूँगा कि अभी एक्जैम आगया इसको इस तरीके से पास कर सकते हैं इस तारीक को रिजिस्ट्रेशन करने है ओनलाइन रिजिस्ट्रेशन कैसी हो नहीं अगर आप मुल्क से बाहर है तो तब रिजिस्ट्रेशन कैसे कर सकते हैं पेसे कैसे जमा कर वा सकते हैं फिर एक्जैम के दुरान मतलब त्यारी किस तरीके से कर सकते हैं तमाम मालूमात बताऊँगा मगर एक्जैम की तारीख अभी नहीं आई है यहां तक कि अभी जपान में भी जैपनिस लैंग्विज का भी यही सिस्ट्म हुआ है जैसे के कोरिया में कि जपान में भी ऐसा ही क्योंकि वहां पे अफरादी कुछ नोजवानों की बहुत कम हो गई है जपान इस प्रॉबलम से बाहर निकलने के लिए पहले उनका ख्याल था कि हम गेर मलकियों को ज्यादा ना लेकर आए अब क्योंके वहां पे क्योंके जईव लोग ज्यादा हैं बच्चे पेदा नहीं हो पा रहे इसलिए जपान के नभी 2019 में ये कहा है कि हम एक्जैम लेंगे पाकिसान से जैपनिस लेंगज में जो एक्जैम को पास करेगा उसे हम 5 साला और 10 साला वीजा देंगे इसके बार में भी तमाम मालूमाद बता दूगा जैपनिस तो मुझे बिल्कुल भी नहीं आती है मगर भी जैसे इसकी डेट शीट आएगी तब भी बता दूगा कि आप जैपनिस की क्लासिज लेकर जैपान जा सकते हैं वहाँ पर सेलरी वहाँ पर सहलते हैं वैसे ही होँगी बलकि कोडिया से ज्यादा बेहतर ही होँगी तो मैंने चीज़ें सेटिंग कर लिए अपना जो है यह स्टैंड रख लिया है बुक्स रेख लिया है पैन मुबाइल और यह बेग वगयर सब कुछ रख लिया है अभी ज़रा तसली से आपको बिलकुल फ्री माइंड होके पढ़ना है न ऐसे पढ़ना है जैसे कि हम खेल खेल रहा है ऐसे नहीं पढ़ना है कि यह मुझे मजबूरी में कोड़ यह लाजमी जाओ भाई यहां पर आगे तो अच्छी बात है नहीं आए तो ज्याद अच्छी बात है यह माइंड में रखके पढ़ना है फिर आपको ऐसे याद होगी इससे भी असान लफ़ों में बता हूं किर्किट खेलते है एं ठकते है दूप होती है घर्मी होती है म press फिर भी हम खेलते हैं how do you say करके पढ़ेंगे ना तो फिर ज्यादा मज़ाएगा मैं कोशिश करूंगा बीच में बहुत सी एक्जेम्पल्स भी देने का बहुत सी आपको इंट्रस्टिंग बाते भी बताने का कोई बात याद आजागी लेंग्विज के दुरान के में साथ टेस्ट में क्या हुआ मैंने क चालिस लुजो है जाते हैं तो तक्रीब lent हमें कोरियन पढ़ना भी आजाती ए कोरियन सुनना भी आ जाती और पढ़ने आगई तो फ़िछ लेंकि आप है वो लिखावा है आवाज नाम पे उसमें आपको समाझ आ जानी चाहिए कि कौन सी अलामत कौन सी आवाज निकार रही है यह मैं सिर्फ 10-20 सेकंड में सिर्फ वे से नॉर्मली पढ़के सिखा रहा हूं आगे जाके मैं इसे तफसील के साथ प्रैक्टिस करके दिखाऊंगा क किस तरीके से हम लिख सकते हैं किस तरीके से हमें आती है सबसे पहले है आ या औ या ओ यो उ यो ऊ यो ऊ इаем ये दस आवाजे मतलब कि Easy Cane कि ये दस आवाजे निकालना आ गई तो आगे बेतकरीबन दस ही हैं जो में हैं बाकी मिलती जुलती आवाजे जैसे के जोहें काफ ऑ काफ की मिलती जूरती है अलामत हो सकTी अवाज हैं वेलिकल सें मेन निकलती आगर जैसे-जैसे जैसे जाएंगे आपको बहुत जड़ा असान नज़ी । बस ये दजे गोरूर्स पेले में प्रिक्टिस करते एं उसके बाद हम जाएंगे दूसरे वॉविल्स की तरफ उसके बाद हम जाएंगे कोंसेनर की तदफ अब start करतें आवे से यह प्रैक्टिस करनी आप से इसी तरह करें कोपी अपनी ले ले इसी तरह बना लिए वॉविल्स लिखें और तर्तियक से आपने इसी तरह लिखना लिखावा है यहाँ पर स्टाटके लिखा देना यहां से स्टार्ट लेना यहां पर एंड करना। यहां पर यहां पर इसे लिखते रहें साथ साथ बोलते देना है आ आ आ आ आ आ ठी हो गया मतलब कि आ जिससा ए भी सी होती है ना आ से स्टार्ट है तो समझे लें यह भी आ से ही स्टार्ट है अब करीब होगया अब दूसरा लवज है या मतलब कि जो एक करके वो एक था नहीं यह पहर जब दो आ जयें तो यह या की आँडे लिखें ना यह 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 या यह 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 एक दिन में आपको 40 वर्स याद हो जाएंगे यह घरंटी देता हूं क्योंकि मैंने एक ही दिन में चालिस वर्स तो एक ही दिन में आ गए थे फिर एसे करके ऐसे है पहला क्या था कि ऐसे करके ऐसे था फिर या जो था दो थे अब वह राइट साइड नहीं यह लेफ्ट सा हर्विए यह वाज निकलेगा ऑ करा में थोड़ साइड ख़र ऑ के मतलब कि पीछे की साइड आ ऊगए की तरफेसरण ही इसे ला नेदे अगे की साइड भाबकर यह पीछे की शाइड future ओ Oh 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 As an velvet कम मीस नेका है इसी तरह यह जो की आगा निकाल रहे हैं यह यह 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 आपने यह लिखेंगे आपको समझ में आएगा ना फिर क्या था कि पेले राइट साइड था फिर राइट साइड दो थे फिर लेफ साइड था फिर लेफ साइड दो इसी तदा यह अब उपर की साइड आ गय यह वाद मिकालता है ओ की ऑो ओ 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 ठीक हो गया और सभी है यह वाद मिकाल रहे है यो की पर फेले सिंगल यह डबलाता इन में तर्टीब जो है अलिब बे ते जिस तरह ड़ो आपको स्पिये अधा यह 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 o यहा यो यो यह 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 यो यो-इक है ऐन है तब उपर नीचे कि बार आगई मतलब राइट लेफ्ट उपर अब नीचे भाइं एक ता अब दो आगे ना तो यू की वाल निखल लेगी यू एक बार उपर नीचे ये दो बार नीचे अब ये दो नीचे यू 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 उसके बाद। ना उपर न नीचे कहीं कर भी निया सिर्फ एक लाइन है कि यह उपर न नीचे ना आगे ना पीछे सीधी लाइन है वह उपर ने कलेगा मतलब कि यह अगर आगे ना आपको यह समझ लें कि आपको आदी कोरियन तो यह आगए आया ओयो ओयो उयू उयू ए ठीक है उसके बाद आ जाता है इन डवल वाविल्स की आवाजें देख ले अलामाद देख लें यह है टोटल ग्या10 अलामाद पहली वाली अलामाद से मिलते जलती हैं आवाजेंD में तर फूरे सा लगए का के नहीं यह आ आवासे अलग ने कर रही ए सबसे पहले की आवाजने कर रहे है ए ए ये तीसे नमबर वाले के भी आवाज ए और ये निकलेगी से हम इसी तरह वे वी वा वे उ वे उई ये आवाजें मतलब कि सुनने में भी अजीव लगाई कि पहली बास सुन रहे अकेले अकेले की सुनरे तो आपको लगे है कि या यह तो एक लफस की आवाज अजीब सेने कर रहे हैं मगर जब यह आवाज मिल जाएंगी तो फिर आपको यह अजीब नहीं लगेंगी जैसे कि अगर मैं बोलूँ बे, अलिफ बे, बे कोई बोलेगा तो कितना बकरी की तरह बे बोल रहा है, कितनी अजीब आवाज लगेगी मगर जब वो किसी के साथ बे तो नहीं सिर्फ बोलते ना बकरी बोलते तो फिर सब मिल जाती तो आवाज जो है डिफरेंट हो जाती है, सेम इसी तरह आपको आगे जाके यह आवाज जाएंगी एक दूसरे के साथ तो आपको यह जबान असान भी लगेगी और इंजॉय भी कह सिंगल लाइन वाले थे ना जो इससे पहले थे यह सिंगल लाइन वाले थे मतलब के एक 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 लाइन थी एक एक लाइन थी यह दो दो लाइने वाली कहाने हैं यह यह तो यह आवाज एक जैसी निकालते हैं बस यह थोड़ा साथ आपको डिस्टरब आपको लगे आपको एकि ज्यासे यह ज्यासी अवाज हैं यूजशे यह की यह नागर आपको यह इसकी पहचान आगे नह en dalु आपको क्यों यह आपता को था सवाजे न लख जो आजा दो इसकी फिम आधा वाजे ने के अश शोटा एच है ठीक है अब यह वास निकाल रहा है इगी ए ए की नहीं है ए जिसना नहीं लिख़्ा होता है बड़ा ऐ की वाज निकाल रहा ए इस तरह आप है इस टाइप का जोए यह लिखते दें प्रिष्ट आ अज एए वह क्या था ये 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 पिले वारे वीक में क्या सब्ञाना फिर उसमें तो क्या वाद निकाल रहा था अब कि अभू यह यह वाज एक हैं यह भी वाज एक ही निकले दिया इस में शॉटी बड़ी यह जोटी यह जोटी यह जए यह जोएं यह तुए यह पिर ट। यह पिर आईन अलिफ ऑवाज एक जैसे निकलती हैं मगर क्या है कि लिखने में अलग है से इसी तरह इनकी आवाज एक जैसी निकलती है बस लिखने में फर्क है आगे आगे आपके आपको पता चल जाएगा क्या यह लिखने में क्यों अलग है जैसे कि मैं नजीर लिखो एक जैम्पिल दे देता हूं एक नजीर यह वला हो गया आप ये भी नजीर हैं पढ़ने में एक है मगर क्या है कि ये अलग तरीके से लिखा जा रहा है ये अलग तरीके से इसी तरह हैं वह जो पहले वाले वोगवल्स हैं से अवाज हैं लिखने में आगे फोड़ा शफ़में मतलब कि पहले अच्छा उसके बाद है फिर पहले क्या था कि आप यू की आवाज निकार जा दूर रहे इसके साथ एक लाइन और तो यह की आवाज निकले वह इसके बाद तो यह वाली वाज निकार था आ की जब आपने स्टार्ट में देखा आप यह आ की अवाज निकार रहा था और यह ओ की अवाज निकार था सेम इसी तरह ओ और आ क्या बना वा वा यहां पर भी आपको हिज्जे करना आए जाएगा है और भाहता हूं पर अपक्रीब्स टोर्चिद्धन वाल फिर दफिर डवल्य यह वाली वाज निकार यह gdy बने व स्टार्शन ऑगे ने अपको हिज्ज अबको आस्ता आ जिस्ताव तर आदीये ना पर फिर क्या हुआ कि पहले औ और यो लिखा फिर की अवाद हिए कर दो जिसा मिरें कर दो यह इनकले है만 य।अ प्र दोनों को अब दो दो निर्क है किए तो ऴखल निकल लिखता इस दो य लिखती है साथ मतलब के ये वाला ए ये वाला हुए हो गया 我ं कि दोनों मिल जाएंगे तो कि वास निकला गी ओ भी तो होगी कि आए हो की लिखेंगे लिखेंगे ित द pent अचे आप ये वाला है वज दी तो भी चेब एः ठीक हो गया यह तक तो आपको समझ में आजानी चाहिए कि आपने ये वाला जो है ये वाला चैप्टर एक मिलते जुलते हैं मतलब 40 में से 20 आपको आने चाहिए तो आपको कोरीन पढ़ना आ जाएगी मतलब के अगर आफको ने देखा कोई गाना यहासा होता है तो हमें याद नहीं होता है मारे जब उसकी कन्जमिन कातएं में ज्याद होने कि वैशे हो गाना भी याद ओए Cheese के धाना है आपको असानी से याद होगा जितने बार लिखें ये उतनी बार अवाज निकल ली और पहले आवास एक या ओ यो आ यो ओ यो ओ यू यू य य या ओय औयो ओयो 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 यू यू य उया ओयो ओयो is oyu oyu ayah oyu ayah oyu मतरब प्यान बजाले नहां मतरब आया ayah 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 फिस oyu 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 फिस oyu oyu ayah oyu oyu ayah ayah oyu oyu ayah oyu oyu uh oyu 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 yują oyu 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 o oyu ayah oyu oyu au différents ayah oyu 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 ayah oyu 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 o oyu लगकर आपको याद हो जैएंगे उसके बाद मैं आपको बता लेता हूँ वोविल्स में भी जो है नब इसकिख ञ давно मतरई हैं ज्मिन बनता हैं पीए ये के लिखवाद ये इसको यस मिध़ा पीछ निबता है कि अवागे हैं की आवाच निकलती आगे आएगा को पता चले यह बोबील अकेला निंगा इसके साथ साथ कॉन्सिलेट बनालाजमी है कॉन्सिलेट कोई भी नहीं होगा उसुजी यह होगा मतलब L is silent आउबाज निकलता है इसके जैसे नून गुन्ह पाकिस्तान में उन गुन्ह अचे सुम कुछितों हूँ में पाकिस्तानमी हूँ भी पढ़ा जा सकता है मगा हूं उन्दा की आउजा निकार रहा है तो वोविल में यह जलूदी है कि वोविल से पहले ना लाजमी है यह इनका रूल है अब यह यह इनका मतलब होता है यह हम वह कोई क्योंकर कोई-कोजियन व्以前 कचा2 वाए यह थीकुरा है वाव अच्छा यह वाउ नहीं किलिता हैं वाउ इस तरह लोग अबहुत है यह वाव को यह वाव कें एोु वाओ्हा थे वा थेवा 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 मैं ही तो ए और आधो हमा थे एस तरह से बोलते है फिर यह वाला विले यह बात निकार रहा है क्यों वले देखें बेले आ गया नहीं कर दो यह चैना के कहते हैं यह क्यों पह्लेm को यह मार्कर भी आपको करा को का कि मस्क्री कश़ रहा है नियुर्चियम ठोपिक यह मैंने कोरीन लेंग्विज के एक्जैम देने गया था तब मुझे यह पैन मिला था वहां से यह स्वी मतलब लिखना था तो हमें इस साइड वाले पैंसल लिखना था यह बारी के और जो निशान मार्क करने थे वह इस साइड से यह मार्का था इस तरगी साथ साथ गब चब भी करता दोंगा ताकि आप लोग बोर नहीं हो जाओं पर इसके बाद मैं आपको जैसे यह इ इसलेट के बाद मैं आपको इंट्रस्टिंग सी एक वीडियो पर दिखना हो अच्छा फैर अच्छा यह बार ही पहले लेते हैं अगिर सिर G2 को कि इसका मैं किसी को बोलूँ और अब हमारे गजर में अब और future back me बनी अब टिर्वायो जल्दी आजाउो पल्ली कहते है जल्दी को पल्ली वायो वायो आधे रही तो कम इसा लिखा हुए मतलब कि मैं बोलों के चैः यह यह पन शेक किताब sw這樣 एव यह यूज्ट है फिंशonal शेक टाप वीए कहते हैं उपर को फिर लिखा हुआ है यह वीवेयो मतलब कि यह कहते हैं मेमुराइज यादाश त्यां फिर बात करना या मिटिंग करना इस इन चीजों के लिए लोग इस्तेमाल गाता हैं कि वीवेयो वीवेयो इस इसके लिए वहला लोस्तंस्तुमाल गफाथ है मतलब के सारे वोविल्स से बन रहे हैं इसलिए एक जैम्पिल के तोद पर इन लोगोंने बताया है कि यह आप इस्तिमाल कर सकतें नहीं हैं कि युट्यूब में जाते हैं कॉरियन कार्टून्स तो मैं आपको बताओं के मुझे जो कॉरियन सीखने के लिए बेहतरीन कार्टून्स यह वाले अब भी मैं आपको बताता हूं अब प्रीज में अज्म में पक्रणाः करणा यह परम खिलाए कर डिए कार्टून्स जो अब देखेंगे तो यकीनन कोडियन सीज्चने में बहुत ज़्यादा होगा। स्के इलावा अगर हम आगज़ने बात करते हैं.. ओहलो। Pakistan, where are you from? What? ओधी नदा सारम यह? मौ रहाओ, रहाओ, हंगुमल जाराओ, चिंगु दू हंगुमल जारेया, रहाओ, रहाओ, हंगुमल जारेया, हंगुसारम? Yes! Oh, can you speak English? चक्कुम, रहाओ, हंगुमल मानी मुथथः? ओ, यंगुमल मानी मुथथः जी Pakistan? लाफिसान और? पाकिसान मFP‍।टि समय और weill अए और इस्थ मिद किरन? ही आरी Nossa लाफिसान और न आरी नहाएखगवआ sound नया नहाएखगवणगव़? चाहिए भी है जाए जानो दो से फिर श्रींग देख दो तो त्टन वोविल्ज देखें तो तंग ऊँग्योंगे थोड़ा सा टॉपिक चेंज करते हैं ताखे तो बड़ा सा फ्रेश हो यह जाए है कोरिया की जिन्दगी की तरफ चलते हैं को यह में अगया अपर इसलामबाद बैस पुराना शहर हमारे कराची है या लाखुल है इसी तद इनका स्यूल बहुत पुराना शहर है यह बताया गया है कि बड़े-बड़े महल होते थे बड़े बड़े मेलों में बात्षार देते थे जैसे के मारे लाहोर में दिल्ली गेट है दिल्ली दर्वाजा है यह फिर मिनारे पाकिस्तान है यह फिर उस 小ी किल्ला है सेमे इसी dividend कि इस्तिकafafty वह से हैंके सेहल में आपको में जाएंगे कि इसके वोगावा कि कमार किंग हाउस यह याद नहीं किंग्डम टाइम किछ इसा लिखा था जाइम कि इसा लिखा इसा लिए इस्कोष यह जासे हो जैसे जिसे कि यहां बच पर्द में गया था था इंडर को यहां नगे नियुक्सनी शैजादियों के साथ वहां के बाध्शा था पिले एसा लिबाद हो के खुए अनी बास देनी इतना तो कि यह मेहल है अंदास देगे मैं इस टोपिक पर बनाए भी है कोरिं किंग वेल फनी किंग अमटाइन के नाम से कि यहां पर आज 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 जितने भी मुझे लगदा सब बीवी के तो यह जाता हूं लिखा हो तो यह देखें तो यह जो है ना मतलब के हो गया से बारे मिन अगर आज़े थोड़ा से चले जाएं कोरियो के फनून तहजीव को जादा दिल्चस्प नहीं लगए क्योंकि यह लोगों को स्टाइल अलाग है अगर बहुत ही अनुखा है बहुत सबगस्त है यहां कि कुछे कपड़ों के बारे में आये तो इस तरह किसे कपड़े पेहनते हैं अब भी पेहनते हैं जब इनका क बादशाव कोई दीन नहीं चुटी हैं तो फिर यह लोग इस तरह के कपड़े पेहनते पुशाग कहते हैं इसको तो यह पुशाग की मालूमात की बारे में बताया गया कि रोज मदर की लिए बास वो होते हैं जिने गड़ पर इसे परोस में पेहना जा सकता है अमोमन पेह जिंदे पेहां तक मदों का सवाल है कि मेश पेंट पहें जनाना लिवास कमीश पेंट यहां इसकर्ट पहनती है अगर मौसम इजाज़त दे तो कोरिया के लोग च्छोटी आस्टीनों की कमीश या च्छोटी पेंटे पहनते हैं दूसरों से अलग गरμी के मौसम में भी जि पयंते हैं इन लोगों का समय नहीं कि है कि हम लोग थोच जो है चपल के नीचे बहुत कम पैघा जी नोर्मल स्वाथ तब यह लोग सोग्स लाज में पहना प्संद करते हैं इन में एक अलग बात है फिर जैसे की लिखागा खास मौब जैसे शादियों में मर्द अमूमन सूट पहनते हैं जब कि और तर अमूमन वन पीस यह टू पीस का लिबास पहनती है को डिया के लोग जब किसी फैक्टरी म पालिक वह भी मालकी ने चाहे मैनेजर है जनरल मैनेजर है एक जिससे लोगों ने जैकेट शर्ट एक जिसी पेंड़ाइव कोई तफरीक नहीं होती है कि वह अलग पेंड़ाइए तो उससे ना खाना भी एक होना पसंद करते हैं क्याकर कोरिण खाना मिल रहा है तो जहां प यह बहुत जबर्दस अच्छी बात है नहीं ना यह बताया रहा है कि मैं आपको थोड़ी सेव ही करा हम समय ले खुराक की बात कीजिए तो यकिन मैंने यहां के खुराक यहां पर आपको अंदाज़ा हो गई तकरीबन यहां पर 90 साल 100 साल 120 साल तक की उमर के लोग यहां पर आ तक रावी के सीझाज हो जया हों वह जाल हो चीज़ेह खाना पसंद करतें इन सादा और मिच मितास के helps हैं जांकर नइए कि पर Today चपिछा जिस में चाष्मिच नो चिति सिच मरतों चमार तो क्या तर्द थो इस्तिमाल करतें क्मश चाल शूप बहुत हैं मेसमितिका छावल इसे पहले इसे का उटाने जाता है कि कांटे जौ है वह वी चीज उठानी कि यह इसको खीपूब करता है और में अधोर इन चौन OFF करता है ने पालोका था था ग्राए त्मृतिंदा कि खाने में खाने वी वीडियोस थी काफी जिसे कि यह भी है एक वीडियो इसमें में खाना खा दूँ यहां पर यहां पर एसा रेस्टोंट है जो कि इंतहाई सस्ता होता है और बहुत उंदा खाना में जाता है कि कीमते बता है कि आपने देखते हैं कि साफ सकता होता है कि फिविम फप में धा रहा हूं कि आपको मिल जागी है में इस वीडियो में कोगी लंच जी पेने किया हूए टाया हूं कि तो हुए कि प्लेस्ट्रों यह श्रां करें लगाई दो गखाते हैं उनदोंरा कि वैखाते है कि कि बाया हूए बहुत ही जबादस किसम की की जाए इसके बाद अगा थोड़ी सी बात की जाए चलो कुछ लफ्स पढ़के भी देख लेते हैं क्या लिखा वैब चावलों को बगेर खाने जाने वाले खानों में डोकडोग या चावलों का सालन और कोपसं दूसरे दवाईती खान में मुख्तरे चावल की टिकिया होती है जैसे के इंचुनी और सौंग प्यून अच्छा यह बताया है इस ताद की डिश है इस ताद की कुछ चावल और यह के खिमची चीपप और यह है फेक्खिमची यह ओइसुप फेकी और यह है खकदूगी खकदूगी बगयरा मतलब कि यह चीज़ा खाते हैं बहुत जबरस और रहाईश की अगर बात कीजिए कि यह रहते कैसे है रहने पर भी मैंने एक वीडियो पनाई जी है कि इनक हो आई हाद में इस तरह की प्राने घज़ा होते हैं यह लिखा होगा है जब कर आकिवरा में की फट बाला मकान मतलब की पराना मगानें चिछरण का क्या आई क्विश्ड़ के है चुपी चिव यह आजकल अरे आधा है शिक्तार के। अमेरिकन स्टाइल के इस तरह के आपार्ट्स बहुत जएदा आ रहें भी अब इस तरह के मकान भी आ रहे है और इसके उपर भी मैंने आपको सर्च करनी हो तो वीडियो मिल जाएगी इस पर यह वीडियो है ना विलिच लाइफ में आपको घर मुखलो के सब के मिल जाएंगे इस तरह जैसे ही आगे जाएंगे कि इसके बादे में बताया है यहां फिर में कबिस्तान है कबिस्तान भी दिखाया है फिर आगे जाए कि शेरी टाइप घर भी होंगे है यह मेरे ख्याल में आजाएगा भी है लोग होते हुशेरों कि दर्फ चले जाते हैं कमाने के लिए और जो बजूर्ग मतलब कि इस गाउं में शेरों में जो घर होते हैं इस पेड़ी वीडियो है साउथ को यह विलिज लाइफ एंट फूट स्रिक्रिट्स क्वार नाम से अजिए हैं तक करहा है तो यह क्राएप नेज़न वर विल्डिए फेफ हो गांगी अज़ोत जगा मिल्जारे कैडेब्ध इख्यान जाय ब्रस देन ठीरफ जबान नहीं तो यह कोई ज़िए की देखने का कोई फाइदा कोई मकसद नहीं ताइम्स आया है तो कोई जबान सीखने के लिए हम आगे चलते हैं कॉंसलिट की तरह की जिस तरह हम लोग यह अगला जो है यह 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 बस आगे ने तो समयले आपको पढ़ना आजाई आदी समयले आपने सीख लिए आदी यह बागी है अब मैं आपको बताता हूं कि यह स्टार्ट कैसे लेनी है हाँ तो भई इसको घीयक नियन्द थीयत रियल मियम फियब शीयत जूंग क्यों कहते हैं कहां से कि और और उसको अगर उर्दू में लिखेंगे तो इसको मैंने पहले भी जैसके बताया है। अब तफसीर से प्रैक्स करके बता देताँ हूँ को फिर यह को जो यो कर दो कि यह साथ टाइप का लिखा हुगा इसको घीयक यह स्टार्ट में जब आएगा तो खे से तो में दर्मियान मी आ रहा है तो फिर यह वार निकालेगा काफ की कि यहां से स्टार्ट और इस साइड को और अगर यह एंड उब आ जा रहा है यह वाला लब्स तो फिर और ओज निकालता है काफ की कि एंड में आ जाता है मतलब कि जैसे कोई कोरियन लब्स लिखा हुए एंड में यहां पर आ जाता है इस तरह तो ओक तो दो काफ की आवाज कालेकार्शाथ में आ जाएगा तो भींआ वाज निकालेगा दिज्ड़ में आजाएगा तो क्वा की आवाज निकालेगा इनकी थोड़ा सा है प्रृश में इसके बार देन न in इसको लिखते जिसे एयफ उन नीन कहते हैं यह शुरू में आए तब नून ए एंड पे आए तब नून ए यहाँ सेंट्र में ए तब नूने एंड में है तब नून ही की आवाज निकाले गए अवाज अपनीचीज नहीं कर दो फिर इसके बाद आ रहता है दीगत इस तरह जैसे सी लिखते हैं दीगत इसको कहते हैं दीगत ठीगत ठीगत अब यह दीगत जो है किसे आधाय APP और शुरू में आज़ा यह तो ठेड़ीवाद से का दिसु कर दे भाद देचु अगर यह दर्मेराँ में आगा तो दालो दाल這邊 के आधाया तो द यह जिर सकेके थे हैं आ यह आन पे आजेगा तो तो कि या बात निकले इसको दिकत एसको और यह रिय रियल कि अ करते है इसको ऐसे करें कर kiakनी ओन eer שמן रियल भील आ इसका यह अगर उस्टर का वा जाए तो रे से स्टार्ट होगा दर्मियान में तब भी रे की आवाज निकालेगा और एंड पर आगे तो लाम की आवाज निकालता है है ठी होगे ना यह एंड न में इसलिए बोल रों कि पिक्चर देखें आप पीचे तो असे आप पिल्कुल तो जाएगा जिए छो यह करके यह कि यह एक नंबर पर यह दो नंबर यह तीन नंबर पर हमेड नमाने अगर अगब आपको एसे समय नायीं या त備 यसे पहले नम्बर पर यह दूसरेां नम्बर यह तीसा नइंवर मतलब सेंटर शर। तो एक नमब मतलब स्टार्ट इस तरीके से एक दो तीन ने से यहां पर एक्जेंप्ल दे देता हूं एक दो और यह तीन इसी तरह यह चल रहा ठीक है उसके बाद आ जाता है मियम मियम इसको कहते है मियम मियम पीओसे डबासा है इसको कहते है मियम यह शुदू में आये एंड पे जहां पे है मीम ही की आवाज निकलता है में में एं की आटो यह जेखोई आर अ्छर्ट ये एंड्योजी निकलता है इंग्लिश्रावए अर्दुम्य अब आजाता है भी ओप इसको करते हैं बी ओप यह करके यूं करके यूं और फिर यूं है यह क्या रखेगा बी ओप इसको करते हैं भी ओप यह शुरूब में आएगा तो फे की आभाज निकालेगा फे अगर दर्मियान में आ गया तो बे की अवाज निकले गगा अगर एंड पर आ गया तो बे की आवाज निकले गगा पे ठीकिना मतलब पी और बी की अवाज इससे निकलती है चांब इसको कहते हैं फिर आ जाता है सी और तो हम सी औ है अभसी है फbok अ हम जागए तिक ना अब सरी जो है यह सीन और शीन के अवाद निकालता है इस वर शीन की ओजाझ वर निकालता है क्षानल्स के आधे कि निकालते हैं और एक तो यह लेखाने की आगे जाएगा टो । तो आपको असानी समझ बहुत मुश्किल नहीं है बहुत ज़्यादा असान है अभी आपको इसलिये लगए परस्ट टाइम सुन रहे हैं तो आपको मुश्किल लग रहा होगा अच्छा अब मज़े की बात यह है कि यह सीन और शीन यह वोविल के हिसाब से लगते हैं सिंगल इस एक हिसे सिंगल वोविल है सिंगल वोविल तो फिर सीन की और लेगी इन के कि अजल natural अब देखना यह होता है कि आदेशा हुए ह Landu यह जे सेंगल ले और सिंगल निकले इसलिए इसको यहों है मतलब सी किहसकतें रुछ पार यहों यूँ यूँ छीजीद टाइप का होता है इसकी कोई आवाज नहीं है जैसे नून गुनना है नसे हम इसी तरह है कोई आवाज नहीं है आवाज की आवाज निकलता है उसके बाद आ जाता है छी अट इसके बार आजाता है जी और इसको कहते है जी और इसे लिखा जाता है जी यह मोटर माजगर मैंने लिए है मेरा हाथ रही नहीं पढ़ आप यह एशी अगर आप समझ जाएं यह शुरु में अवास निकलता है छे की सथे की तंस तर्मयान में आजेगा तो आवाज निकालेगा जी की और इंड पर आजेगा तो आवाज निकालेगाती इसलिए इसको किरते हैं जी हो जी हो पिखने कि तर्दक को कि अब यहाण है अब यह मिलते जुलतेां जो पीछे रहा है ना मतलब ये और पार ये लform यह यवे मिल रहा है इसको G करते है इसको ची आफ जो शी जो जो उसको ची उत करते है हैं ची अची ओठ आगे ना ऑच यह आवास छे की निकालें गज़ाइग करते हैं यह स्टाट में है तो यह भी छे इन अगालेगा बार Chief की निकाल हैं यह दर्मियान एक नुमबर दो नंबर और तीन नंबर नों और तीन में इसलिए एस संठर में लिखते नहीं कि अब कोरीं लव्जर लिखे जाते हैं लो नीचे लिखना पड़ता है वह लुद नीचे आता है वैसे तुम्हें यह करता त्या तो फिर आप एंड को समाइब दो अगर इसके ब लवज लिखा जाता है अगर यहां पर आ तो इससे फिर आप एंड समाझ सकते हैं नहीं तो एंड ज्यादा यहां पर भी आ जाता है तो फिसलिए मैं यहां पर तीन नंबर लिख रहा हूं चीयोग तो गया उसके बाद खीयोग पीछे भी गया होगा पीछे आपने गया है ना गया है इसके बीच में लाइन लगए है कि वह से यू था इसके बीच में ऐसा लाइन लगए जैस इसके उपर लगए इसके दरम्यान में लगए इसको गयोग कि यह शुरु में भी खे की आवाज निकालेगा सेकेंड डाइम भी खे की आवाज निकालेगा और एंड पे जाके यह काउफ की आवाज निकालेगा तीसे नमबर पे एंड पे जाके यह वाज निकालेगा अब यह थिगत इससे पेले भी थियत आपने पड़ा था पीछे वह सिर्फ यू था अब यह बीच में एक लाइन आ गई इसको क्या कहते हैं कि थीगत थीगत तिकत अगल सॉन थीगत थीगत ऑगल कrawdे क्या एक थीगत थीगत यह शूरू में भी थे की augaज निकालेगा दर्मयान में भी थे की और लास्ट में ते की वाजब कलेगा एंड में यह लफ्ज तो दी की अवाज निकालेगा अब यह फी उप है फी आप से भी हम ने यून कर जो किया था यह वाला फी ऊप कि उसी तरह मिलता है यह क्या है कि यहां पर यह लाइन नीचे रिख यह पर यह सब करने है फी ओप इता हो आप एक फिए उप आप प्जांगा यह पे की आवाज निकालेगा फिर फे लों यहां पर आपके आजागा तो प्रक्राइब दो कि इस टार्ट में ने जो बताया उसकी स्क्रीन शॉड़ ले ले जाहे तो आप अपनी कोपी में कर ले यहां पर ईखमी मीच होगा तो समाज में नहीं चाहों तो यह कोपी में राइटिंग करेंगे तभी आपको समाज में आएगी वैसे समाज मुश्किल आएगी अच्छा इसको जो एक जो पहले था वो सर्फ यूँ था ना हम के वाद निकाल रहा था इसको हियोत कहते है इसके उपर यूँ करके एक छोटी यह जो यह की अवाद निकलता है ही अचियोत कहते हैं इसको यह इसको कहते हैं ही iv ही आप यह दरमियान में है की अधिक लास्ट में आज़नों टे की आवाज निकालता है मतलब कि यहां तक हमारी होगए सारी कोरियन लेंगविश कंपिलीट पूरी कि पूरी संक्यक स्थियस यह आज साथ साथ आण को समझ में आख जा आगे यह समय लोगोई चीजा है प्लड़े उसरें यह मिला आगे हैं थोड़ी सी मतलब के यह आपने याद केसे करना है कियक नियन धियत रियल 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 मतलब कि या पहले चार याद करें इसे यज़से पहाड़ा याद करते हैं यह जिद आया पर जाया करते हैं यह पियाँ पियानो के मीजिक याद करते हैं यह सांड रट'tा लगा लें कुछ भी कर लें पिर उसके बेद कॉप्यत् mesmo लिखना शुरू करते हैं ऐसे जैसे कि यहां पर खाने बने वे तो बार बार लिखते जाएं कियोग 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 ना तो आपको listening और reading दोनों में इनिगा इस्तिमाल होगा राइटिंग का जो टेस्ट यहां होता नहीं है यहां को यह में topic exam दो तो फिर होता है यह हमें राइटिंग की दोट पड़ती है, हमने जोट पड़ती है कि खीयो कीवला लिकना है, शंग्खीयों क्यों लिकना है, यह फिर यह वiad कीवला को लिकने है, वहां पहर्बh Water से, छाना फैंट्च किवला को लिकना है,nothing घृत्चा। कि इहुंत थेग्र तेशन जीफ चय पोग शर। खो गया आपको वाभी के आरह सिमेट मतलब कहीं की थोड़ा सा बोलो तो तो फ्रेश हो जाते हैं कूई कपशप लगा लेते हैं भोलें तो इसको του फोड़ा सा ततना ही कर लेते हैं उसके बाद फिर जैसा करते हैं कोई इस स्टोडी सुनाता हूं की कहानी चल रही हां अच्सकी अभी परणा सेNow exam आएंगा तो क्योंकि आपकी प्रैक्टिस नहीं मगत जैसी प्रैक्टिस होगी खासू, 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 गाना गाने वाला आगी, आगी कहते हैं बच्चे को, बेबी को नेमू, नेमू कहते हैं मुरब्बा बना वाओ, स्क्वायर टैप का धारी, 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 टांगे सूरी, आवाज, मोजा, टोपी अबुजी वाले सहब, साजा शेर, सियो छीमा मचली, चियोगे रेजर या रबर, छीमा कहते हैं सकर्ट को, खो नाग को कहते हैं, थाच्छू शितर मुर्ग को कहते हैं, फोदू अंगूर को कहते हैं, होसू जील का किनारा कहते हैं अब देखें ये आपको लगे रहे हैं कितनी अजीब सी आवाज हैं किस तरह याद होगी कि खासू, आगी, नेमू, थारी, सूरी, मुझा, आबुजी, साजा, सेयो, छोगे, छीमा, खो, थाजो, फोदो, होसू, मतलब कि ये मैंने ना घर से सीखी, ना मैंने ये पकस्तान में सीखी, ना मैं मुझे ये प्रैक्टिस करने से आई ना, जैसे हम इसको बाद-बाद पढ़ेंगे ने तो हमरी रिडिंग पावर बढ़ जाएगी, सुनेंगे तो लिस्निंग पावर बढ़ जाईगी, अब सुनना कैसे है कि आपको मैं असान बताता हूँ क्योंकि समझ के पढ़ो, खेल खेल के पढ़ो, इंज्यॉय करके पढ़ो, इसा नहीं है कि बस रट्टाई मार लिया और पता चला यहां पर आने के बाद कोरियन तो अभी आई नहीं है, और मैं एक मज़े की बाद बता देता हूँ कि केमरा पुलो तो अपनी तरस कर लो यहां रहने तो यह सही थोड़ा सा अपनी तरस कर देता हूँ ताकि थोड़ी इंट्रेस्टिंग स्टोरी हो जाए, थोड़ी सी स्टोरी भी सुना देता हूँ क्योंकि फिर अगर सब पढ़ते रहेंगे तो मज़ा नहीं आएक बंदा बहुत हो जाता है ना, तो मैं यहां पर हमारे पा मैं वहां पर थे शेह बासान, अभी होते हैं इसलामबाद मेंुझ मैं। मैं यहास मैं यहाद वाओ सकता है। और थोड़ा सा यकीन है कि को यहाद कराची से यहादा है। मैं लगा पर किसी यहाँ क क में अधाकि वरक्राश भाद यह और मैं कोशिश करता हूँ कि आप लोग बीच में हमारे पस टाइम बहुत कम था अगर शेहबास साब से कोई हो सकता है शेहबास साथ भी वीडियो देख रहे हूँ कि हमसे सीख रहा था उस वक तो इसको एक लफ भी नहीं आता था इसको समझा समझा के ठक जाते थे ये इसको एक मतलब कि नीद बहुत आती थी ना क्लास में इतनी नीद आती थी मुझे क्यों क्योंकि रात को सर कहते थे कि रात ज़ादा से ज़ादा प्रैक्टिस करो लिखने की बढ़ने की बोलने की कि We can not know how to practice such a sound, क्का क्उरिया का नाम था जानाया की जानाया तो रात फूराक्टिस करते रहे हो मतलब के दो भी बच जाने पिंब भी पच जाने दो ऐसा जब ग्लॉस में जाते ही तो नेन्त बुरा हल अब सर नहीं लो भी प्ढ़ा रहा हैं तो हमारी वाबा हो जाएगी जब हम फ्रेश होके जाएंगे खाना मुकमल खाके जाओ फ्रेश होके जाओ कि आपको नीद नाए अगर नीद आ रही तो मैं असान हल बताता हूँ आप कोफी पिए आप चाय पी सकते हैं कड़क ताकि किलास में आप चाकोचो बंद रहे 90 परसें लडगे किलास में सो रहे होते हैं जो आज पढ़ रहे हैं किसी भी और ऑफिस में किसी पी सरे के पास वो मेरी इस बास से मुत्विक होंगे किलास में उन्हें नीद बहुत जादा आती उसकी वज़ा यह है कि रात को बहुत जादा मेहनत कर लेते हैं दिन में फिर नीद आती है तो इसलिए गुजारिश यह है कि यहां तो कड़क चाय यह कोफी पियो यहां भी रात को मुकमल तोरके नीद पूरी करके फिर दिन में चाको चो बनो के पढ़ेंगे तो जो रात को आपने पांच गेंटे पढ़ा है वो दिन में आप एक गेंटे में फोकस करेंगे ना काम पे तो आपको समझ में आएगा अब इस सर क्या पढ़ा रहा है उस वक्त समझ में नहीं आ रही थी जैसे घर जा दे यह समझ में नहीं आ रही उस वक्त तो यह यूट्यूब पे इतना वो भी नहीं था कि यूट्यूब पे हमें यह सारी मालूमात मिलती तो घर जाके जो मतलब कि जो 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 सर बोलता रहता है सासा लिखते रहते कि यह घर जाके भूलना चाओं मैं मगर खैर मुझे सर शेपासर ने मुझे सिखाई थी कोडीन जबान उस वक्त मुझे जबान नहीं आती थी सच बताऊं तो आथारा दिन किलास ली थी यह सतरा दिन किलास ली थी यह शेबासर इससमें बारत थीरा चुटी के गई आगラगे थे सतारा यइचा दिन किकलास ली थी और अतनी मुशकिल लग रही थी पता नहीं पास होंके न элемNandum के राची से आया वहा था ना पढ़ने के लिए अब मुझे ये था कि पास हूँ या ओ कोरिया की तिर्वटे टक्रें ऐल्ला को मार रहे तो बड़ी नाइसाफी हो दूह यहाल honesty ब और क्भी डर बीरूह कभी वजीफह पढ़रा हो कभी खरत दे रहाऊं, कभी क्या कर रहा रहा हूं कोई क्या कर रहा हूं यह मैं सच स्टाख बता रहा हूं अब जब एक्जाम आया एक्जाम कुछ समझ अच्छा एक और मज़े की बाद बता देता हूँ वीडियो असल में इंट्रेस्टिंग होती है पढ़ने मज़े तब आता है जब साथ कोई स्टोरी उसी से लिंक हो दी हो तो फिर पढ़ने मज़े आता है पढ़ते दिमाग बोल जाता है फिर दिमाग काम करना छोड़ देता है या मज़ा नहीं आता है खैर शेबास सर नहीं मुझे यह कहा था कि इसा नहीं करना कि जाते ही जैसी वो उसको टेप रिकॉर्ड होता था टेप रिकॉर्ड चले और तुमने फोरन जो है ना बटन उसको कागस पर हम टिक करते हैं अच्छा तो थोड़ा वो पहले आने वासे बोलेगी खुशामदीद बोलेगी एक्जैम शुरू होने लगा यह बोलेगी इस तरह की बाते करेंगी उसके बात जो है ना सवाल आएगा अच्छा मज़े की बात यह हुई कि टेप चल गई मु यह पता नहीं चला कि सवाल कब शुरू हो गया कब उसकी वो सलाम दौा खतम हुई सर ने टेप रोकी करने लगा पता चला कौन से सवाल पर है मैंने बहुत लगता है अभी सवाल शुरू है और मेरे रंग उड़ गया मैं प्ले करने लगा हूँ वह से सुना तो यह सिच्व कि में अपने मतलब के उसगे नहीं कि बुद्च होती एक उतनी सकती लिए तनो ही बसक्ति तरो दो¥ यह तक्यक्ता का जाया हुं उस कहा हूँ बाद हो अरे बात के logo है जो 2nd publisher si lon get कोरियं लंगेज़ टेस्ट होआ है वह मैंने दिया अछा जनाब आप मुझे मुझे यह था allah QAR PAS हो जाऊं Korean आती है और नहीं कोरिया जाऊ ना जाऊ आ पास हो गया हूं मैं रिश्टेदार को बोल दिया मैं तो पास हो गया हूं खेर हो मैंने लास्ट वीडियो में बता है कि पर उसके बाद काफी मुझ्पलों के बाद मुझे कौला ही हैं काफी अरसे के बाद आएक पकिसान में खराब हैं। दिन बाद । माली लहाज से भी, मौईशी लहाज से भी इखलाकी लहाज से भी मतलब कि घरवाले कह रहे था कि भी वह खलांड नव्त तो कि बाद उसका बेटा देखा वहां तक पहुंच गया है उसका बेटा देखा ओहां तरक पहुँझ गया उसने देखा कितनी عङृफ की है walk भी हमने तो कर लimmer ली थी ली नहीं पहु आरोतम इसमेह मारा क् Thinking नाइगा में जैसा मर्हूद गेढ़ीह समग्ज लिनी चाहिएगा capitheub contrat बेटा तो तो कॉर्यन जबान यहां पर आकर आकर सेखि़ी बहुत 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 है और नगे हम ने बहुत ना हैंगर इसटार्ट ह allies से अभी है जहां पर भी जाओ माठ यो तो आपने से बात करो समझ आया नहीं आया या बिदा करो मुझे समझ में नहीं आया ये इह बोल दो मतलब बोलो कुछ ना कुछ बोलो वह confidence बने भार...? पनोगने उनसे उनसे वह नहीं smart funds!" मुझे लगता है तो यह जबान ऐसे नहीं आई है, मैंने बड़ा फिर केसे आई है, कहने लगा तेरी जबान जबान से टक दिये तब जाके आपको जबान आई है, यह थनी बड़ी बात उसने कह दी मैं शरम से डूब गया, मैंने बड़ा सब्दर भाई ऐसा कुछ भी नहीं है, कि जबान की ज प्रैक्टिस करने से आजाती है, यह पाकिस्तान में बहुत से स्टूड़न्स है जिनको बहुत ज़्यादा अच्छी जबान आती है, मार्क्स बहुत ज़्यादा अच्छा है, क्या उनकी जबान कोरी वह अच्छा है, अब बात कहीं और निकल जाएगी, तो यह बात होती है कोरीन जबान सीखने के लिए इस तरह के मराहिल आते हैं तो भी थोड़ा इंटरस्टिंग हो गया, अभी आगे चलता हूँ, मेरे वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी होगी है, पार्ट टू में अभी बताता हूँ मैं, कि हम हिज्जे कैसे करते हैं, जुमले कैसे बनाते है पार्ट टू में बताता हूँ, कि इतनी ज़्यादा लंबी वीडियो भी लोग फिर दुबारा स्टार लेते हैं तो भूल जाते हैं, पार्ट टू में बता देता हूँ मैं, किस तरीके से हम लोग हिज्जे करते हैं, जुमले बनाते हैं, जुमले को पहचान करते हैं, किस त यो निए मुझे पार्ट टू में बता देता हूं वीडियो पसंद है तो लाइक कर सकते हैं चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं अगर आपको दिल इजादत दे तो इस तरह की इंटरस्टिंग स्टोरी एपने इस जो भी मेरी लाइफ की होगी वीडियो जो बनाता है तो यह द दोस्तों का भी भला हो जाएगा, मेरा भी भला हो जाएगा, असल में कोई भी काम करते हैं, उसमें अगर वो बहतरी के लिए कर रहे होते हैं, तो उसमें हमारा ही भला हो रहा होता है, दूसरे का हो ना हो हमारा भला होता है, तो इसलिए मैंने समझ लिए अपने भले के लिए तो यह में मूदिस सेफ कर रहा हूँ, अपने दोस्तों कर सकते हैं, अपने दोस्तों ख्यार रखिएगा, अल्लाः आफ़िस,